नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि वेलोस डी कैपसूल का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है। वेलोस डी कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और वेलोस डी कैपसूल की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वेलोस डी कैपसूल पेट में उत्पन होने वाले एसिद की मात्रा को कम करता है। लेने की सलाह दे सकता है। जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वजह से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है। इसलिए इन साइड इफेक्ट्स को रोकने के लिए भी आपका डॉक्तर वेलोस डी कैपसूल को दर्द की दवाओं के साथ लेने की सलाह दे सकता है। ज्यादा तर एंटी बायोटिक दवाओं के सामाने साइड इफेक्ट्स में उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है। इसलिए एंटी बायोटिक दवाओं की वजह से ये साइड इफेक्ट्स ना हो। इसलिए आपका डॉक्टर वेलोस डी कैपसूल को एंटी बायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा वेलोस डी कैपसूल का उपयोग कुछ मेडिकल कंडीशन जैसे गेस्ट्रिक अलसर, एसिड रिफलक्स और जोलिंगर एलिसन सीन्ड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी किया जाता है। जोलिंगर एलिसन सीन्ड्रोम एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में एसिड का उतपादन बहुत अधिक होता है। वेलोस डी एक ब्रैंड नेम है, वेलोस डी कैपसूल के अंदर दो दवाओं का कॉंपिनेशन होता है। वेलोज डी कैपसूल के अंदर सॉल्ट कमपोजीशन, रैबिप्राजोल 20-MG और डोंपेरिडोन 30-MG होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो खृपया वीडियो को लाइक करना नह भूलें। अब हम डिसकस करेंगे कि वेलोज डी कैपसूल को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है। 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर वेलोज डी कैपसूल को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं। वेलोज डी कैपसूल को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए। लेकिन वेलोज डी कैपसूल की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको वेलोज डी कैपसूल को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। और डॉक्तर की सलाह के बिना वेलोज डी कैपसूल को नहीं लेना चाहिए। अब हम discuss करेंगे कि Veloze D capsule की वजह से क्या side effects हो सकते हैं? वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Veloze D capsule की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में Veloze D capsule की वजह से कुछ सामानने side effects हो सकते हैं, जैसे पेट में दर्द, पेट से गैस निकलना, मुह में सूखापण, सिर्दर्द, शरीर की मासपेसियों या जोडों में दर्द होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती है इसके अलावा वेलोस डी कैपसूल की वजह से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती है लम्मे समय तक वेलोस D-Capsule का सेवन करने से, यानि कई महीनों या कई सालों तक वेलोस D-Capsule को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B-12, कैलशियम, आइरन और मेगनीशियम की कमी हो सकती है. इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना वेलोस D-Capsule को दो सपताह से अधिक नहीं लेना चाहिए. लम्मे समय तक या दिन में कई बार वेलोस D-Capsule को लेने से औस्टियो कोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है. औस्टियो कोरोसिस होने पर शरीर की हड़्िया बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है. वेलोस D-Capsule की वजह से औस्टियो कोरोसिस तभी होता है. जब वेलोस D-Capsule का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए. अगर आप दिन में कई बार वेलोस D-Capsule का सेवन करते हैं, तो इसकी वजह से भी औस्टिय विटामिन D के सप्लीमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए. ताकि ओस्टियो कोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके. या आपको कैल्शियम से भरपूर खादे पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए. और विटामिन D के लिए हर र प्रेगनिनन्ट महिलाओं और स्तंपां करा रही महिलाओं के लिए वेलोस D-Capsule का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है. लेकिन ज़्यादा जरूरत पढने पर डॉक्तर-प्रेगनिन्ट महिलाओं और स्तंपां करा रही महिलाओं को वेलोज दी कैपसूल को लेने की सलाह दे सकता है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को वेलोज दी कैपसूल को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। और डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को वेलोज डी कैपसूल को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका वेलोज डी कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।